Morning friends, welcome back to my channel. आपका फिर से स्वागत है मेरे चैनल में quick support for study. आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ पार्ट एक नदी, जो कि आपको याद होगा। मैं आपको ये इसका पहला पेज पढ़ा दिया था। पूरा चैप्टर समझने के लिए आप ये वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहली पेज की लिंक है तो उसे भी देख लीजिएगा। तो हम पार्ट एक नदी पढ़ना शुरू करते हैं। यह क्रांति शांति की पयस्विनी, तुमको मैं केवल नदी कहूँ या स्वतंत्रता संघर्ष कहूँ या फसलों की ज़िंदगी कहूँ। तुम शहरों को भी प्यारी हो, तुम गाँव को भी प्यारी हो, दोनों को दूध पिलाती हो, दोनों की महतारी हो। नंगल भाखड़ा आदि तेरे जाए हैं छोने हैं, तेरी महानता के आगे पर्वत भी लगते बौने हैं। घर घर में बिजली बन करके रोशनी बांटने जलती हो, धड़कन कल और कारखानों में तुम धड़कन बढ़ती हो चलती हो। तेरी लहरों में अंकित संस्कृतियों का उत्थान पतन, तुमको देखा जिंदगी हंसी तुम रूठ गई रूठा जीवन। जिन देशों ने तुमको पाया वह ऊंचे उठे महान बने, सब मिला मगर तुम न नहीं मिली तो उजड़े रेगिस्तान बने। सैलाब रूप धारण कर तुमने उफनाती हो जब लहर लहर, पुल सड़क रेल बह जाते हैं थर थर करते हैं गांव शहर। फिर सागर की व्यापकता में मिल जाती हो खो जाती हो, जो लक्ष्य खोजने निकली थी वह लक्ष्य हो जाती हो। तो चलिए मैं आपको इसका अर्थ समझा देता हूँ। इसका मतलब है कि मतलब कहना चाह रहे हैं फर्स्ट लाइन में तो कि ये जो है ना क्रांति शांति, मतलब जो पहाड़ अगर आ जाए बीच में उसको काट देता है, इस तरीके की चीज़ रिवर कर देती है, मतलब नदी कर देती है, वही कहना चाह रहे हैं। ये जो क्रांति शांति की पयस्विनी मतलब जो दूध पिला दे, देने वाली, मतलब ये पानी सबको देती है, किसी को मतलब ऐसा कोई नहीं होता होगा जिसको नहीं देती होगी वो। मतलब खेत आएंगे खेत को देगी, गांव आएगा गांव को, सिटी आएगी सिटी को। ये कह रहे हैं तुमको मैं केवल नदी कहूँ, हम तो नदी कहते हैं, या स्वतंत्रता संघर्ष करूँ कहूँ कि आप बहुत संघर्ष करते हो तो स्वतंत्रता संघर्ष कहूँ, या फिर फसलों की ज़िंदगी कहूँ, क्योंकि फसलों को ही पानी अधिकतर नदी देती है। तुम ये है तुम शहरों को भी प्यारी हो, तुम गांव को भी प्यारी हो, मतलब दोनों के पास से जाती है तो सब ऐसा लगता है जब बाहर से देखते हैं कि देखो नदी जा रही है कितना अच्छा लगता है। इसीलिए कह रहे हैं तुम शहरों को भी प्यारी हो, तुम गांव को भी प्यारी हो, दोनों को दूध पिलाती हो, दोनों की महतारी हो, मतलब दोनों की माता समान है।
अब है मतलब जैसे कि बड़े बड़े डैम्स डैम्स मतलब जो कि इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी आप शायद जानते होंगे उसके बारे में। वही, जैसे कि ये तीनों जो एग्जाम्पल दिए हैं ना, नंगल, भागड़ा, भाखड़ा, रिहंद, ये तीनों और बहुत सारे रिवर्स के डैम्स हैं जो कि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने में हेल्प करते हैं। मतलब अब रिवर्स ने ही इनको जन्म दिया है, इनके बालक हैं ये कहना चाह रहे हैं। और फिर इनके मतलब नदी की महानता के सामने पर्वत भी मतलब छोटे मोटे लगते हैं मतलब बहुत छोटे। ये पानी हर घर में जाती है। देखो आप ये यहाँ पे देख सकते हैं, मैं मार्क करता हूँ। ये ये इसमें बताना चाह रहा है मतलब इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है और सबको देती है। घर घर में बिजली बंद करके रोशनी बांटने जलती हो मतलब हर घर में जाती हो बिजली बांटने और खुद जलती हो। और मतलब जलना मतलब जैसे लाइट जलती है वैसे ही बताना चाह रहा है। कल और कारखानों में तुम धड़कन बढ़ती हो, चलती हो। मतलब ये कारखाने होते हैं ना, जो इलेक्ट्रिसिटी बनाने में होते हैं, कल मतलब मशीन, कश मतलब मशीन में धड़कन भर देती है और सबके घर में रोशनी बांटने चलते हैं। इनकी लहरों में संस्कृति का उत्थान उत्थान पतन होता है। मतलब नदी को देखा तो ज़िंदगी हँसी, जैसे नदी रूठ गई मतलब जैसे समझ लो नदी रूठ गई मतलब पूरी नदी सूख गई, तो फिर नदी सूख गई तो नदी एंड में कहाँ पे मिलती है? ओशंस में। ओशंस नहीं रहेंगी तो फिर फिर मतलब पानी नहीं रहेगा। तो वही तो कह रहे हैं तुम रूठ गई रूठा जीवन, फिर पूरा जीवन ही रूठ जाएगा। फिर जिन देशों ने तुमको पाया वो ऊँचे उठे महान बने। जिन जिन देशों ने पानी को मतलब पानी जिन जिन देशों में ज़्यादा मिला है ना, वहाँ वह देश बहुत ऊँचे उठे हैं। पर जिन देश में पानी नहीं मिला वो रेगिस्तान बने हैं। अब जब आपको पता होगा जब सुनामी आती है, जब बहुत ख़तरनाक आती है, आप देख सकते हैं इस फोटो में बहुत ख़तरनाक सुनामी दिखा रहे हैं इसमें। तो जैसे कि सैलाब रूप धारण कर तुमने उफनाती हो जब लहर लहर, जब बहुत बड़ा रूप धारण कर लेता है पानी, जब लहर आने लगती है तो पुल सड़क रेल बह जाते हैं और थर थर करता है गाँव शहर। मतलब सब कुछ बह जाता है और बस लोग थर थर मतलब लोग बस चिल्लाते रह जाते हैं बचाओ बचाओ। और ये पूरा पानी को अगर गुस्सा आ जाए तो तो सुनामी किसी भी फॉर्म में सबको उजाड़ सकता है।
फिर है, फिर सागर की व्यापकता में मिल जाती हो, खो जाती हो। मतलब सागर में एंड में मिलते हैं, आप भी जानते होंगे। जैसे कि गंगा रिवर आती है बे ऑफ़ बंगाल में, ब्रह्मपुत्र भी बे ऑफ़ बंगाल में, बहुत सारी रिवर्स हैं वो भी बे ऑफ़ बंगाल में आती हैं, कुछ इंडियन ओशंस में जाती हैं और कुछ जाती हैं। वैसे इंडियन ओशंस में कम हम बात करते हैं, अरेबियन सी में भी बहुत सारी जाती हैं। तो इसमें क्या कहना है, दो जो लक्ष्य खोजने निकली थी वह लक्ष्य हो जाती हो। मतलब ये लक्ष्य क्या खोजने निकली थी, वो लक्ष्य यह खोजने निकली थी हमें ओशन में मिलना है, तो ओशन में मिल जाते हैं, वो लक्ष्य खुद ही हो जाता है। So thank you guys for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन आएगा उस पर नोटिफिकेशन ऑल कर दीजिए और कमेंट करके बताइए आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद, thank you.